बिग बॉस के फिनाले में अब बस कुछी घंटे रह गए हैं और इन घंटों में फैंस और घरवाले इस बात को जानने का बेसबरी से इंतिजार कर रहे हैं कि कौन होगा बिग बॉस का विनर लेकिन अब सिधार्थ फैंस के लिए आई है एक खुशकबरी दरसल फिनाले से पहले वूट ने ये डिकलेर किया है कि कौन है असली फैंस का विनर दरसल ये कॉंपटीशन होता है शहनाज और रश्मी के बीच में और दूसरी तरफ होता है सिधार्थ वर्सिस आसिम जी हाँ लेकिन अब वूट ने बता दिया है कि इस कॉंटेस्ट में कौन जीता है बता दे इस कॉंटेस्ट में बाद्षय और बेगम विनर बन गए है जी हाँ आपने बिलकुल सही सोचा सिधार्थ और शेनाज बन गए है इस कॉंटेस्ट के विनर सिधार्ट बन गए है असली फैन के विनर और उम्मीद भी सबकी यही थी ग्रेंड फिनाले से पहले बिग बॉस की ट्रौफी लेने से पहले बन गए है सिधार्ट विनर इस वज़े से सिधार्ट फैन्स बड़े खुश नजर आ रहे हैं फैंस का कहना है कि वूट असली फैंस में विनर बन गए है सिधार्ट शुकला और अब टॉफी भी हम सिधार्ट को ही दिलवाएंगे वूट का कहना है कि इस मुकाबले मेंसे विनर बताना बड़ा मुश्किल था लेकिन अब सिधार्थ के फैंस ने उनको विनर बना ही दिया है बताते चले ऐसी खबरे आ रही है कि सिधार्थ और आसिम ने दे रखी है एक दूसरे को कड़ी टककर और शेहनास इन दोनों से थोड़ा साथ दूर है लेकिन आरती, रश्मी और पारस तो इस रेस से बाहर हो गए है आपको कौन लगता है आसिम और सिधार्थ में से कौन बनेगा विग बॉस 13 का विनर हमें कमेंट सेक्षिन में बताना बलकल न भूले और इसे तरह की बिग बॉस की ग्रेंड फिनाले की खबरों से जुड़े रहने के लिए हमारे चानल को सब्सक्राइब करना बिलकुल न भूले ताकि आप तक पहुंचता रहे हमारा हर लेटेस्ट अपडेट